शेरा वाली ऊंचे डेरा वाले बिगड़े बना दे मेरे काम नामरी।
Welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। आप सबका welcome है sadhna real blog channel में। और मैं हंस हंस के बात इसलिए कर रही हूँ, रेडी हूँ, अभी इवनिंग का टाइम है, जा रही हूँ मंदिर और मंदिर से आऊँगी तो आपसे मिलूँगी। और अभी नवरात्रि चल रही ना, तो ब्लॉग तो बनाती हूँ पर कंटिन्यू मतलब एक ही दिन का पूरा ब्लॉग नहीं बन पाता है, तो इसलिए थोड़ा नहीं हो पा रहा है। चलिए फिर जाती हूँ, लगा है गाना, वॉइस इसमें आएगी ना तो फिर काटना पड़ेगा, मुझे म्यूट करना पड़ेगा, तो मतलब ही क्या होगा। शिवे को देखो, शिवे भी रेडी हो रहा है मेरे साथ जाने के लिए। चलो फिर वहाँ से आती हूँ तो मिलती हूँ आप लोगों से, ठीक है। तो मंदिर से आई, वहाँ से आके मैंने पूजा पाठ किया, घर की आरती करी माँ दुर्गा की। उसके बाद फिर बच्चे कह रहे थे मम्मी पास्ता बना दो, भूख लगी। आज क्या है ना, मैंने सुबह सब्जी नहीं बनाई थी, दाल चावल और बैगन का भरता बनाया था। कल आप लोगों ने देखा होगा मेरे वीडियो में। और बैगन का भरता किसी को नहीं अच्छा लगता जब तक उसमें आलू नहीं मिक्स होता। तो बच्चे सब भूखे थे और दाल चावल खाए थे। दाल चावल में कितना पेट भरता है, वैसे भी सबको इस समय जुकाम है, तीनों बच्चों को, मुझे और पतिदेव को, तो कुछ खाना अच्छा भी नहीं लगता है। तो बच्चे बोले थे मम्मी भूख लगी है, लेकिन खाना खाने का बिल्कुल मन नहीं है। और ये अभी 7 बज रहे हैं, 7:30, जब मैं ये पास्ता बना रही हूँ। और तो मैंने कहा कोई बात नहीं, चलो मैं बना देती हूँ पास्ता। वैसे कभी कभी बनाती हूँ, अक्सर मैं ये सब चीज़ें नहीं बनाती बच्चों को खाने के लिए, क्योंकि ये सब चीज़ें मुझे नहीं लगता कि फ़ायदा करती हैं। लेकिन कहते हैं ना कि जो चलता है, जैसा समय चलता है ना, बच्चे वैसा ही खाना चाहते हैं, वैसा ही पहनना चाहते हैं। और बच्चे क्या, हर इंसान समय के अनुसार चलता ही है। तो बस इन लोगों को मैंने दे दिया है पास्ता, क्योंकि अगर मैं पास्ता ना देती ना तो फिर ये समझ लीजिए दिमाग मेरा ख़राब कर देते। और भूख इन लोगों को लगी है। और ये है फ्राइडे का ब्लॉग है, सैटरडे अगला दिन है सैटरडे को। मतलब ऐसे ब्लॉग बनाती हूँ जैसे मॉर्निंग का आफ्टरनून तक दिखा दिया मैंने, फिर इवनिंग से मॉर्निंग तक का दिखाती हूँ, ऐसा कुछ रहता है। लेकिन आज का मेरा नाइट रूटीन है केवल इवनिंग से नाइट तक का। इवनिंग क्या नाइट ही था, 6:30 बजे मैं आपसे मिली हूँ अभी, जब मैंने आपसे बातें करी हैं। तो ये लोग ना जब तक मैं ये सारा काम करती ना, ये लोग परेशान कर लेते। तो ये सैटरडे के एक दिन पहले का ब्लॉग है जो बन रहा है मेरा। ये सैटरडे के दिन लगता है ना सरसों के तेल वगैरह की बातें, जैसे खिचड़ी वगैरह बहुत चीज़ लगती है। तो उस दिन मुझे ज़्यादा सामान इकट्ठा करना पड़ता है पूजा वाला। तो यही मैं सारा सामान यहाँ रख रही हूँ, सब कुछ निकाल के।
उठा के इधर उधर रख रही हूँ, क्योंकि फिर मॉर्निंग में मैं नहीं कर पाऊँगी। मॉर्निंग में बहुत सारा काम होता है और भागा दौड़ी बहुत हो जाती है, इसीलिए मैंने सोचा पहले से ही मैं रख लूँ। वैसे मैं हमेशा सैटरडे के एक दिन पहले रात को रख ही लेती हूँ सारा सामान, जिससे मुझे प्रॉब्लम ना हो मॉर्निंग में। और तो बस सब यही सब रख लूँगी। और अभी हमारे पास में ही है माता रानी का दरबार जहाँ स्थापित हैं, तो वहाँ आरती में भी जाया करती हूँ। देखती हूँ कितने टाइम आरती होगी, क्योंकि इस समय कोई फिक्स टाइम से आरती नहीं हो रही है, तो कभी जा पाती हूँ कभी नहीं। अभी तो 2 ही दिन हुए हैं और देखते हैं फिर। और ये सब मैं रख लूँगी। और जो लोग मेरे चैनल में न्यू आते हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो में लाइक कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताना। जैसा भी मेरे ब्लॉग रहते हूँ, मेरे ब्लॉग एकदम रियल ही रहते हैं, जैसी हूँ जो हूँ जो भी मैं करती हूँ वही मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। और जिन्हें अच्छे लगते हैं ब्लॉग मन से देखते हैं उनको thank you so much दिल से, सच में बड़ी रिस्पेक्ट होती है जब किसी भी तरह से इंसान हेल्प कर सकता है किसी का। जैसे किसी ने दुकान रखी है, आप उसे सामान ले लो, कोई सोशल मीडिया पे काम कर रहा है उसकी आप वीडियो लगातार वॉच करो। मतलब हेल्प करने की कोई एक नाम नहीं होता कि इस वजह से हम आपका हेल्प करेंगे। अनजाने में भी आप हेल्प कर सकते हैं एक दूसरे का। जैसे जो भी आप कर सकते हैं वो आप कर सकते हैं। जैसे मेरी हेल्प करना चाहें तो मेरे वीडियो अच्छे से देखें, पूरा देखें और लोगों के पास शेयर करें, इससे मेरी हेल्प हो जाएगी। आपने दुकान रखा है, मैं आपके दुकान से ही सामान लूँ, आपकी हेल्प हो जाएगी। आप समझ रहे हो ना मेरी बातें, क्योंकि हम सब इंसान हैं, हमें एक दूसरे का हेल्प करना ही करना चाहिए। और मेरी अगर बात माने कोई, <laughs> नवरात्रि का दिन चल रहा है, झूठ नहीं बोलूँगी सच में, अगर आप मेरी बात मानो तो कसम से एक एक इंसान, एक एक इंसान इम्पॉर्टेंट है हमारी लाइफ में। एक एक इंसान, चाहे वो फैमिली का हो, घर का हो, परिवार का हो, टोला का हो, पड़ोस का हो, कभी भी किसी भी इंसान को ये नहीं समझना चाहिए ये किस काम का है, ये किस खेत की मूली है, इसकी तो हमें ज़रूरत ही नहीं है, इसके बिना हमारा क्या पड़ा रहेगा। ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। जब भी हम अकेले होते हैं, तकलीफ़ में होते हैं, एक कुत्ता भी अगर आ जाता है हमारे पास, खड़ा हो जाता है और एक बार बोल देता है, वो भी हमें अच्छा लगता है कि चलो ये तो आया। तो कभी भी ये ना सोचो कि ये इंसान किसी काम का नहीं है। पानी हमेशा इतना ध्यान रखना, पानी कितना भी गंदा हो, अगर आपके पास पानी थोड़ा रहेगा आग लग जाएगी तो उस पानी को आप फेंक दोगे तो आग बुझ जाएगी। इतना ध्यान रखना, पानी कैसा भी हो बट वो पानी है। इसी तरह इंसान भी हैं, चाहे जैसे हों, जो भी हों, आपके फैमिली के हों, कोई भी हो, रिश्ते नाराज़गी होती है, लड़ाइयाँ भी होती है, दुनिया में हर जगह होती है, वाइफ हस्बैंड से भी होती है, लेकिन रिस्पेक्ट हमेशा रखनी चाहिए। इतना हमेशा ध्यान रख, हर एक इंसान, एक एक इंसान मैं कह तो रही हूँ इम्पॉर्टेंट है हमारी लाइफ में। इसलिए कभी भी इतना घमंड नहीं करना चाहिए कि अरे इसकी तो हमें कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। नहीं, मैं अपनी बात करूँ पर्सनली तो एक एकदम से रद्दी इंसान जिसके पास चवन्नी नहीं है उसको भी मैं ये नहीं सोचती हूँ कि ये किसी काम का नहीं, नहीं, हर इंसान कभी न कभी काम आ जाता है। इसलिए हर इंसान को समझना और रिस्पेक्ट करना सीखे, हर इंसान सीखे, हम भी आप भी, क्योंकि एक के करने से कभी नहीं होता। हाथ जब दोनों फैलाएंगे तब फिर काम होगा, जब ताली दोनों हाथ से बजेगी तब आवाज़ आएगी। तो ये सब होता है। I hope आप सब मेरी बातों का मतलब जो होता है ना उसे समझ गए होंगे। तो ये नाइट हो गई है एकदम से, और नाश्ता वगैरह बच्चों ने कर लिया था, मैंने सारा सामान पूजा का रख दिया। और ये नाइट में मेरी भिंडी की सब्ज़ी बन रही है, भिंडी की सब्ज़ी रोटी बना दूँगी बस, क्योंकि इस समय मैं थक भी जाती हूँ, आप लोग मेरी आवाज़ से सुन ही रहे होंगे। और हल्की जुकाम भी है क्योंकि अभी ना तुरंत ज़्यादा जल्दी थोड़ा सा नहाना हो रहा है। रोज़ वैसे 8 8:30 बजे नहाती थी, अभी मॉर्निंग में 6:30 बजे ही नहा लेती हूँ, तो थोड़ा सा प्रभाव पड़ता है मौसम का। तो बस इसे हम बना के खा लेंगे। और इसके बाद फिर ये मैं बहुत देर तक मैंने वेट किया, आज आरती पता नहीं कितनी टाइम हुई। और ये मैं यहाँ साड़ी निकाल रही हूँ, इसे सोच रही हूँ कल मैं शाम के जब दिया जलाने जाऊँगी दीप तब पहन के जाऊँगी, इसलिए मैंने इसे निकाल रखा है। और वेट कर रही हूँ कि आरती होगी तो आरती में जाऊँगी, लेकिन पता नहीं कब होगी आरती। आरती का आज कुछ टाइम समझ में नहीं आ रहा क्योंकि अभी 8:45 बज रहे हैं और कोई भी गुंजाइश नहीं है और साउंड लगा हुआ है, इसलिए मैं आपसे बात तो करने जा रही हूँ, बट बाद में मैंने सुना ना तो वॉइस भगवान का भजन लगा है दुर्गा माँ का, और पूरा भजन आ जाएगा तो कॉपी आ जाएगी, इसलिए मैंने उसे म्यूट कर दिया, उसके लिए सॉरी दोस्तों। और वही मैं बात कर रही हूँ कि 8:45 बज गए हैं, अभी आरती पता नहीं कब होगी, तो इसलिए मैं अब कपड़े वगैरह उतारूँगी और फिर सो जाऊँगी, क्योंकि अभी बिल्कुल हिम्मत नहीं है न बैठने की न कोई काम करने की। तो यही सारी मैं आपसे बातें कर रही हूँ कि मैं साड़ी इसीलिए पहनी हूँ। चलिए फिर मिलूँगी कोई अच्छी सी न्यू वीडियो के साथ, इसे कल पहनूंगी ये बता रही हूँ। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। Bye bye, thank you so much, happy.